स्टूडेंट, बेटा आप लोगों की टॉपिक अब ख़त्म हो चुकी है, आपका ट्वेल्थ का चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग जो है कि JEE और NEET के पर्पज से जो है एक मेमोरी मैप डेवलप करेंगे, जिससे कि हमें चल सके पता कि कौन-कौन से टॉपिक से कितने क्वेश्चंस आते हैं या किस-किस टॉपिक में कौन-कौन से फॉर्मूले हैं जो कि वहाँ से क्वेश्चन टैग होते हैं। तो याद रखिएगा, सबसे पहले मैं एक मेमोरी मैप यहाँ बनाऊंगा टॉपिक के topic wise one by one करके, और उसमें जो जो फॉर्मूले आ रहे हैं उनको आपको याद रखना होगा। न्यूमेरिकल पहले आपने कर लिया है और मैं यहाँ कराऊंगा भी आपको प्रॉब्लम, कुछ प्रॉब्लम भी कराऊंगा, बट अभी आपको उस कॉन्सेप्ट को क्लियर करना है कि कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जहां से क्वेश्चन टैग हो रहे हैं, ठीक है ना। तो, अ, करंट ELECTRICITY को हम अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड करेंगे, जो भी टॉपिक्स का नाम पॉइंट आउट करेंगे, फिर आगे बढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, करंट ELECTRICITY में जो पहला टॉपिक मैंने लिया जहां से न्यूमेरिकल्स या जो कॉन्सेप्ट JEE और NEET में निकलते हैं वो आपका है, देखिए ये मैंने यहाँ पर पॉइंट आउट किया, और ये तो बेटा पहला आपका है इलेक्ट्रिकल कंडक्शन, ठीक है ना। अब इलेक्ट्रिकल कंडक्शन में कौन-कौन से फॉर्मूले आएंगे या कौन-कौन से, आ, किस फॉर्मूले पे क्वेश्चन कैसे बनते हैं, तो ये पहली कैटेगरी है। अब इसमें कौन-कौन से, अ, कॉन्सेप्ट आते हैं, सब टॉपिक्स हैं, उनके बारे में बात कर लेते हैं बेटा जी हम लोग। तो इस पे सबसे पहले जो प्रॉब्लम आपका पहला आएगा, जैसे आपका अगर इलेक्ट्रिकल कंडक्शन की बात कर रहे हो तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी है और करंट डेंसिटी है, मोबिलिटी है, और, अ, क्या बोलते हैं कि कंडक्टिविटी और टेम्परेचर का आपस में रिलेशन है। ये सारे के सारे जो फॉर्मूले बनने वाले हैं ये सब के सब इलेक्ट्रिकल कंडक्शन में आने वाले हैं। तो करंट ELECTRICITY का सबसे पहली जो कैटेगरी हुई है वो इलेक्ट्रिकल कंडक्शन, ये मैंने पॉइंट आउट किया है, ठीक है बेटा जी। अब इसको मैं जो जो फॉर्मूले इसमें बनते हैं वो मैं आपको पॉइंट आउट करूंगा और न्यूमेरिकल कैसे आएंगे वो बताऊंगा आपको, ठीक है बेटा। अब बेटा हमारा जो इलेक्ट्रिकल कंडक्शन में जो पहला हमने फॉर्मूला बनाया, तो मैंने कहा था इलेक्ट्रिकल कंडक्शन में आपका इलेक्ट्रिक करंट भी आता है, ड्रिफ्ट वेलोसिटी है, इलेक्ट्रिक फील्ड है, करंट डेंसिटी है। तो पहला क्या है, आपको पता है कि ड्रिफ्ट वेलोसिटी एंड मोबिलिटी में क्या रिलेशन है, V D equal to mu into E है। और साथ में अगर हम ड्रिफ्ट वेलोसिटी और करंट डेंसिटी का रिलेशन जानना चाहते हैं तो current density J upon N into E होता है। ये रिलेशन मैंने पहले पढ़ाया भी आपको है, लेकिन आपको ये पॉइंट आउट करना है। सीधे क्वेश्चन यहाँ से निकलता है बेटा, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। और अगर हम, अ, कंडक्टिविटी और टेम्परेचर का रिलेशन देखना चाहते हैं तो कंडक्टिविटी में क्या आ जाएगा आपका, जो रेसिस्टिविटी है, किसी भी कंडक्टर की जो रेसिस्टिविटी है वो टेम्परेचर पर किस तरीके से डिपेंड करती है, उसका रिलेशन है rho equal to rho naught one plus alpha delta T. यही रिलेशन, यही रिलेशन आपका रेजिस्टेंस के लिए भी आएगा, ठीक है ना।
तो जो आपका अब जो आपकी बी कैटेगरी हमने अगर बनाई है इलेक्ट्रिकल कंडक्शन में कौन सा है, तो वो आपका ओम्स लॉ है। इलेक्ट्रिकल कंडक्शन में ओम्स लॉ भी आता है और वो microscopic form of Ohm's law क्या है, इलेक्ट्रिक फील्ड और रेसिस्टिविटी इनटू करंट डेंसिटी है, और V equal to I R. ये दोनों रिलेशन से जरूर क्वेश्चंस आते हैं, इस पर मैंने पूरा डिस्कस किया था। और ये जो V equal to I R है, ये लीनियर एक ग्राफ देता है। कैसा ग्राफ देता है? तो जैसे आपने सिंपल कंडक्टर की बात की, आपने एक कंडक्टर ले लिया, उस कंडक्टर में आपने वोल्टेज लगा दिया, करंट आपने मेजर करना है, उसका रेजिस्टेंस है, तो V equal to I R से आप उसको पॉइंट आउट कर लोगे। और जब भी V और I के बीच में ग्राफ ड्रॉ करोगे तो एक लीनियर ग्राफ आएगा, ठीक है ना, स्ट्रेट लाइन ग्राफ आएगा। लेकिन एक डिवाइस होती है, वो होती है नॉन ओहमिक डिवाइस, जो कि ओम्स लॉ को फॉलो नहीं करती। अभी भी मैंने डिस्कस किया था सेमीकंडक्टर। सेमीकंडक्टर क्या है? नॉन ओहमिक डिवाइस है। उस सेमीकंडक्टर के केस में ये V equal to I R apply नहीं होता है, क्योंकि V और I का जो ग्राफ है वो स्ट्रेट लाइन नहीं होता है। मैंने आपको बताया था जब ग्राफ मैंने पी एन जंक्शन डायोड का ग्राफ मैंने ड्रॉ किया था तो वो स्ट्रेट लाइन नहीं होता है, और साथ में उसमें जो रेजिस्टेंस आएगा वो डायनेमिक रेजिस्टेंस होगा। इन सब चीज़ों के बारे में हमने चर्चा कर ली है सेमीकंडक्टर में। तो सीधे ओम्स लॉ पे, मतलब ohmic conductor and non ohmic conductor, linear and non linear, दोनों पे न्यूमेरिकल्स आते हैं। तो प्लीज इस पर आप फोकस करना कि सेमीकंडक्टर वाले केस में आपका ग्राफ हमेशा कैसा होगा, नॉन लीनियर होगा। V equal to I का रिलेशन स्ट्रेट लाइन से डिफाइंड नहीं होगा। तो ये चीज आप लोग पॉइंट आउट करना। ओम्स लॉ की बात कर लिया आपने। इसके बाद जो उसकी सी कैटेगरी है इलेक्ट्रिकल कंडक्शन की, उसमें आता आपका है रेसिस्टेंस आता है। रेजिस्टेंस में क्या है, अगर मान लीजिए एक वायर लिया, सिंपल सी एक वायर लिया, वायर को आपने मेल्ट कर दिया, मेल्ट करके आपने क्या है एक दूसरा वायर बनाया, उसका लेंथ आपने चेंज कर दिया, उसकी एरिया आपने चेंज कर दी, तो नया रेजिस्टेंस क्या बनेगा उसको निकालना आपको है, ठीक है ना। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब क्या करते हैं, पहले का वॉल्यूम जो रहता है, पहले, पहले वायर का जो वॉल्यूम होगा है ना, उसको लिख लेंगे, और जब मेल्ट करके हम दूसरा कोई वायर बनाएँगे जिसकी लेंथ और एरिया अलग-अलग होगी, दोनों का वॉल्यूम तो सेम होगा, वहाँ पर वॉल्यूम को इक्वेट करके हम जो है कि रेजिस्टेंस का कैलकुलेशन कर लेते हैं। इस पे मैंने प्रॉब्लम भी कराया है, वो डिस्कस कर लेना जरूर, इस पे से क्वेश्चन आता है। तो ये तीन कैटेगरी थी और उसमें साथ में आ गया आपका R equal to rho L upon A, ठीक है ना। इसके साथ में आ गया रेजिस्टेंस सी कैटेगरी में आपका कलर कोडिंग, तो कलर कोडिंग भी इसी कैटेगरी में आता है। तो इन तीन टॉपिक्स को आपको अटेंशन के साथ पढ़ना है और इस पे जो भी न्यूमेरिकल्स कराए गए हैं उनको अलग-अलग कर लो, ठीक है बेटा जी। तो I think इस बात को आप समझ गए। अब मैं अगले कॉन्सेप्ट पे आता हूं। अब बेटा हम लोगों ने इलेक्ट्रिकल कंडक्शन से जो जितने भी कॉन्सेप्ट थे वो डिस्कस कर लिए, और भी कॉन्सेप्ट हैं, अगर इस पॉइंट पे आप देखना चाहोगे तो एक, एक और भी फॉर्मेट आता है, electric current on the drift velocity के बीच में जो रिलेशन, उस पर जो क्वेश्चन पूछा गया है, तो यहाँ पर पॉइंट आउट आप कर सकते हो कि इलेक्ट्रिक करंट जो होती है वो N E A V D, इसको भी आप इसमें इलेक्ट्रिकल कंडक्शन की कैटेगरी में आप लिख सकते हो। तो ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट था। अब देखो हम लोग जाएंगे, जो करंट ELECTRICITY की दूसरी टॉपिक है वो आपका है इलेक्ट्रिकल सर्किट। इलेक्ट्रिकल सर्किट के बारे में आपको पता है, उसमें मैंने जो इसमें इलेक्ट्रिकल सर्किट जो पहला पॉइंट हमने ए पॉइंट आउट किया है वो है series and parallel combination of R. तो आप ये कह सकते हो कि सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन ऑफ आर में जो इक्विवेलेंट, अ, रेजिस्टेंसेस फाइंड आउट करने होते हैं उस पे बेस क्वेश्चन निकलते हैं, और साथ में जो है कि पोटेंशियल और करंट कैलकुलेशन बेस भी क्वेश्चन यहाँ से आते हैं। तो इस पे जितने भी क्वेश्चन किए हैं आपने उस वो सारे के सारे क्वेश्चन इस कैटेगरी में आने वाले हैं और यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना। तो, अ, अगर मान लीजिए रेजिस्टेंस आपका सीरीज में है, पैरेलल में है, ठीक है ना, तो उसको कैसे हम लोग उसका इक्विवेलेंट निकालेंगे और उसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, सीरीज का कॉन्सेप्ट क्या है, पैरेलल का कॉन्सेप्ट क्या है, वन बाई वन डिस्कस किया हमने है, ठीक है बेटा जी। और इलेक्ट्रिकल सर्किट की जो दूसरी, अ, कैटेगरी आएगी बी, उसमें आप सर्किट बना होगा, उसमें बैटरी लगी होगी, एक या एक से अधिक अगर बैटरी लगी हुई है, तब अगर वहाँ पर जो है आपको कैलकुलेशन करना है तो आप किसका लगाओगे। अगर मान लीजिए करंट का कैलकुलेशन करना है या वोल्टेज का करना है तो केसीएल और केवीएल की हेल्प से हम वहाँ पर उस सर्किट को सॉल्व करते हैं। जिस सर्किट में बैटरी लगी हुई है वहाँ पर हम केसीएल केवीएल अप्लाई कर लेते हैं। तो एक कैटेगरी आपने देखा कि सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन सिंपल अगर है तो उसको हम क्या है, जो हमारे रूल्स हैं, जो हमारे कॉन्सेप्ट हैं, वहाँ से हम उसको रिजॉल्व करके उसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाल लेंगे। इस पर एक क्वेश्चन ऐसे बनता है। और सीधे क्वेश्चन क्या है, जैसे मान लीजिए कई बैटरी, एक या एक से अधिक बैटरी लगी हुई है, तो उसको सॉल्व करने के लिए वहाँ पर करंट की वैल्यू क्या होगी या पोटेंशियल डिफरेंस कैसी पॉइंट पर पोटेंशियल क्या होगा, तो वहाँ पर हम केसीएल केवीएल का रूल लगाते हैं और यहाँ से जरूर क्वेश्चंस आपको मिलते हैं। तो ये भी एक इलेक्ट्रिकल सर्किट की जो बी कैटेगरी है उसको मैंने पॉइंट आउट किया। अब मैं अगली कैटेगरी पे आऊँगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको भी पॉइंट आउट करें हम लोग। अब बेटा जो है कि इलेक्ट्रिकल सर्किट में ही जो हमने सी कैटेगरी डाली हुई है वो है सिमेट्री सर्किट। इसके बारे में डिस्कस भी किया हुआ है। इसमें क्या होता है कि जो, अ, सर्किट में जो रेजिस्टेंसेस आपस में कनेक्टेड हैं उनमें कहीं ना कहीं सिमेट्री बिल्डअप हो रही होती है। तो सिमेट्री का जो रूल लगा करके हम उस पूरी सर्किट को रिड्यूस करके छोटा कर देते हैं। और जब वो छोटा हो जाता है तब हम केसीएल केवीएल लगाते हैं, तो आप देखते हो कि जो बहुत सारे वेरिएबल बन रहे थे पहले वो वेरिएबल कम हो जाएँगे, तो हमारा कैलकुलेशन बहुत ही ईजी हो जाएगा। उम, करंट को फाइंड आउट करने के लिए, वोल्टेज को फाइंड आउट करने के लिए जो इक्वेशंस हम बनाते हैं उसमें क्या है, आप देखोगे कि सिमेट्री की हेल्प से हम सर्किट को रिड्यूस कर देते हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और इस पे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते भी हैं, प्रैक्टिस भी आपने की होगी। तो ये, अ, इलेक्ट्रिकल सर्किट की थर्ड कैटेगरी है जिसको मैंने पॉइंट आउट किया। I think मेरे कॉन्सेप्ट को आप समझ पाए, ठीक है बेटा। अब बेटा जी करंट ELECTRICITY की जो तीसरी टॉपिक है वो है हीटिंग इफेक्ट। इस पे अच्छे क्वेश्चंस आते हैं, NEET और JEE दोनों में आते हैं बेटा जी, ठीक है ना। कि आपको एक सर्किट दिया हुआ है और रेजिस्टेंस दिया हुआ है, उस रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो है हीट कितनी लॉस हुई है ना, हीट कितनी डिसिपेटेड हीट है, उसको कैलकुलेशन आपको करना है। तो कितनी हीट वहाँ पर प्रोड्यूस हो रही है, तो आपको पता है कि हम हीट के कैलकुलेशन के लिए फार्मूला क्या लगाते हैं, आई स्क्वायर आर लगाते हैं। उस रेजिस्टेंस में जो करंट फ्लो कर रही है उसका जो रेजिस्टेंस है मल्टीप्लाई करते हैं आई स्क्वायर आर करके, तो आपको वहाँ पर हीट का कैलकुलेशन मिलता है, हीट कितनी वहाँ पर प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है बेटा जी।
और कई बार हम क्या है we square by are भी यूज करते हैं हीट के कैलकुलेशन के लिए, लेकिन मैं आपसे ये आपको बताना चाहूँगा कि ये we square are आप जब भी अप्लाई करते हो तो आपकी मिस्टेक मैक्सिमम टाइम हो जाती है और गलती आपसे हो जाती है। क्यों? क्योंकि सर्किट में अगर मान लीजिए किसी रेजिस्टेंस के अक्रॉस आपको क्या मांग पूछ लिया कि यहाँ पर कितनी हीट हो रही है प्रोड्यूस, तो आप सर्किट के रेजिस्टेंस को रेजिस्टेंस ले लेते हो, आर ले लेते हो, और जो वी होते हो बैटरी का ले लेते हो। अब जब कैलकुलेशन वहाँ आप करते हो तो वहाँ पर मिस्टेक होती है, क्योंकि यहाँ पर जो पोटेंशियल है ना वो रेजिस्टेंस के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस है जिसके अक्रॉस आप हीट निकाल रहे हो। तो मैं आपको स्ट्रांगली सजेस्ट करूँगा कि आप जो है कहीं भी हीट का कैलकुलेशन करना हो तो आई स्क्वायर are से ही करो, डायरेक्ट, चाहे जैसी भी सर्किट हो, आई स्क्वायर are से कभी भी आपकी मिस्टेक नहीं होगी। तो जब भी हीट का कैलकुलेशन करना हो आई स्क्वायर are से करो। We square are जो है एक, एक सिचुएशन में आप लगा सकते हो कि जब सारे के सारे रेजिस्टेंस क्या हो पैरेलल में हो और आपको बैटरी लगी हुई है तो वहाँ पर we square by are लगा सकते हो। सारे रेजिस्टेंस का इक्विवेलेंट निकाल करके आप बैटरी का पोटेंशियल, बैटरी का पोटेंशियल लेकर के वहाँ पर we square by are करके वहाँ पर रेजिस्टेंस के अक्रॉस क्या है आप जो है हीट प्रोड्यूस निकाल सकते हो। लेकिन आप आई स्क्वायर का ही यूज करो, ठीक है बेटा जी। और अगर मान लो कि करंट वेरिएबल है तब किसी भी रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो आपको निकालना है क्या हीट प्रोड्यूस निकालना है वो कैसे निकालोगे उसको देख लेते हैं। तो अगर करंट वेरिएबल है तो हीट का जो फॉर्मूला आएगा H is equal to integration I square R और डी टी, ठीक है ना, ये हीट का फॉर्मूला है। तो आई स्क्वायर are निकाल के डी टी से क्या है उसको इंटीग्रेट कर दोगे तो total heat produce across the resistance R आपको निकल जाएगा। I think मेरी बात आप समझ पा रहे हो मैं क्या बोल रहा हूँ। अब बेटा जो है हीटिंग इफेक्ट की जो बी कैटेगरी है वो है maximum power transfer theorem. Important है, ध्यान सुनना, मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम। इसमें क्या है कि जैसे मान लीजिए कोई सर्किट है, एक हमारे पास बैटरी है, उस बैटरी के अंदर एक इंटरनल रेजिस्टेंस भी रहता है, आपको पता है, और एक आपने एक्सटर्नल रेजिस्टेंस बाहर से जोड़ दिया हुआ है। सर्किट में क्या हो गया, एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस हो गया, एक बैटरी होगी, बैटरी के अंदर एक इंटरनल रेजिस्टेंस हो गया। अब आपसे पूछा जाए कि आप बताइए कि एक्सटर्नल रेजिस्टेंस के अक्रॉस मैक्सिमम पावर कब ट्रांसफर होगी, तो कहोगे सर कि ये तब ट्रांसफर होगी जब एक्सटर्नल रेजिस्टेंस की वैल्यू बैटरी के इंटरनल रेजिस्टेंस के बराबर हो जाए। ये ये आपने प्रूव भी किया है, आर इक्वल टू आर पे मैक्सिमम पावर ट्रांसफर हो जाती है, और ये आर कैपिटल आर के अक्रॉस होगी, जो आपका एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है उसके अक्रॉस मैक्सिमम पावर ट्रांसफर होगी, ठीक है ना। लेकिन इसमें बहुत बार ऐसे क्वेश्चंस आए हैं जहाँ पर आपको मिस्टेक करनी ही करनी है, क्योंकि यहाँ पर जो बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस है वो फिक्स है, वो क्या है, फिक्स वेरिएबल नहीं है। अगर बैटरी के इंटरनल रेजिस्टेंस को वेरिएबल कर दिया जाए, उसको चेंज कर दिया जाए, वेरी किया जाए वन बाई वन करके, और फिर पूछा जाए कि जो आपकी एक्सटर्नल सर्किट है, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है, उसके अक्रॉस मैक्सिमम पावर ट्रांसफर कब होगी, तो बच्चे R capital R equal to R लिख देते हैं। ये उनकी मिस्टेक होती है। अगर इंटरनल रेजिस्टेंस वेरिएबल है, अगर इंटरनल रेजिस्टेंस वेरिएबल है तो कैपिटल आर के अक्रॉस मैक्सिमम पावर ट्रांसफर तब होगी जब इंटरनल रेजिस्टेंस जीरो होगा। तो आप यहां पर पॉइंट आउट बेटा कर लेना कि क्या है, स्मॉल are अगर क्या है वेरिएबल है, बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस आपका कैसा है, ये अगर आपका वेरिएबल है तो मैक्सिमम है ना पावर ट्रांसफर तब होगी जब अक्रॉस कैपिटल आर, जब क्या होगा, when small R is equal to रखोगे जीरो। तो इसमें कभी मिस्टेक मत करना, यहां पर आर इक्वल टू आर आप नहीं करते हो। तो ये तीन कैटेगरी थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट थी हीटिंग इफेक्ट में, जहां जहां आप कंफ्यूजन कर सकते हो उसको मैंने पॉइंट आउट किया। ठीक है बेटा जी, अब मैं अगले कॉन्सेप्ट में आता हूं। अब बेटा जो है हमारी जो है हीटिंग इफेक्ट की जो सी कैटेगरी है, पावर सप्लाइड और absorb by the battery. Battery जो है उसका कैलकुलेशन हम P equal to V I से करते हैं, वोल्टेज और करंट से करते हैं कि बैटरी कितना पावर सप्लाई कर रही है या कितना पावर एब्जॉर्ब कर रही है। तो आपको पता है कि ये लगाएंगे P equal to V I लगाएंगे फॉर्मूला, और ये जानकारी आपको होनी चाहिए कि पावर सप्लाइड कब करती है बैटरी, जब करंट जो है बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से बाहर निकलता हुआ दिखाई दे, तब कहेंगे कि बैटरी ने क्या है, पावर को सप्लाई कर दिया है। और जब करंट क्या है, जब पॉजिटिव टर्मिनल में एंटर करती हुई दिखाई पड़ती तो हम कहते हैं कि अब बैटरी जो है पावर एब्जॉर्ब करेगी। और पावर एब्जॉर्ब एंड सप्लाइड का formula P equal to V I है। इस पर भी बहुत सारी वैरायटी है क्वेश्चंस के आते हैं, तो इस पर भी आप लोगों को अटेंशन करना होगा और इस पर जो भी क्वेश्चन आपने किया उसको आप यहाँ पर टैग कर लोगे इस कैटेगरी में, ठीक है ना। अब हम अगले कॉन्सेप्ट में आते हैं बेटा। अब बेटा जो है करंट इलेक्ट्रिसिटी की जो लास्ट टॉपिक है वो है इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट के बारे में डिस्कस करना है। तो इसमें सबसे पहली फर्स्ट जो है कैटेगरी आएगी फोर्थ टॉपिक में, वो है वोल्ट मीटर, एमीटर एंड गैल्वेनोमीटर। अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आए हैं NEET में भी और JEE में, ठीक है ना। और इसमें एक बेसिक कॉन्सेप्ट आपको बस कि, कि गैल्वेनोमीटर को कैसे हम एमीटर में और वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करेंगे, इस पे बहुत सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं। तो बस आपको इतना याद रखना है कि अगर हमने, हमारे पास क्या है, एक गैल्वेनोमीटर हमारे पास ये है ऐसे, और इस गैल्वेनोमीटर के साथ अगर हमने इसके सीरीज की सीरीज में गैल्वेनोमीटर के साथ अगर सीरीज में हमने एक हाई रेजिस्टेंस लगा दिया, ये जो रेजिस्टेंस आपका ये हाई रेजिस्टेंस लगा दिया आपने, ठीक है ना, तो ये आपका बन जाएगा वोल्ट मीटर। याद रखिएगा ये क्या बन जाएगा बेटा आपका, ये बन जाएगा आपका वोल्ट मीटर। और अगर इसी, ये बन जाएगा आपका वोल्ट मीटर।
ठीक है ना। और अगर इसी गैल्वेनोमीटर के साथ, ये आपका गैल्वेनोमीटर है ये ऐसे, और इसी गैल्वेनोमीटर के साथ हमने पैरेलल में एक लो रेजिस्टेंस लगा दिया। ये जो रेजिस्टेंस हमने लगाया है पैरेलल में, ये कैसा लगाया हमने, ये लो रेजिस्टेंस लगाया है। ये सब मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है। ये आपका लो रेजिस्टेंस हमने यहाँ लगा दिया, तो ये बन जाएगा आपका क्या है, ये बन जाएगा आपका एमीटर, ठीक है ना। तो इन ची-, इन चीज़ों को आपको ध्यान में होना चाहिए कि गैल्वेनोमीटर को कैसे हम वोल्टमीटर में कन्वर्ट करेंगे और कैसे हम एमीटर में कन्वर्ट करेंगे। तो ये आपका लो रेजिस्टेंस है। तो I think इसको पॉइंट आउट कर लेना, और इस पे जितने भी क्वेश्चन मैंने कराए हुए हैं वहां से भी देखना, और मैं जो कराऊंगा उसको भी डिस्कस करना। तो I think ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। तो क्वेश्चन आते हैं, इसलिए प्लीज इस पे अटेंशन आप देना जरूर। अब बेटा इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट में जो आपकी बी कैटेगरी है वो है मीटर ब्रिज, और 100% क्वेश्चन पूछता है बेटा, हर साल पूछा गया है, कभी-कभी अगर स्किप कर दिया तो अलग बात है, बट मीटर ब्रिज से क्वेश्चन आते ही आते हैं। और ये मीटर ब्रिज जो आपका है बैलेंस्ड व्हीट स्टोन ब्रिज पर बेस्ड है, ठीक है ना। और आप देखते हो कि जैसे हम, अ, की को हम वायर पे आगे पीछे स्लाइड करते हैं, तो जिस पॉइंट पर आपको, अ, अ, आपकी ब्रिज आपकी बैलेंस होती है, है ना, तो उसकी एक साइड पर जो, अ, रेजिस्टेंस है और ये जो लेंथ है, इनका रेशियो दूसरी साइड के रेजिस्टेंस और लेंथ का रेशियो बराबर करके हम लोग जो है कैलकुलेशन करते हैं। इस पे मैंने प्रॉब्लम भी कराया है आपको। तो मीटर ब्रिज से क्वेश्चन बहुत सारी इसकी वैरायटी है, बहुत सारे क्वेश्चन आते भी हैं। तो ये, अ, बैलेंस्ड व्हीट स्टोन ब्रिज पर इस पे क्वेश्चन आते हैं और आते जरूर हैं, इसलिए इसमें जो क्वेश्चन कराए हैं उसको इस कैटेगरी में आप लोग जरूर रखना। I think मेरी बात आप समझ पा रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं। अब बेटा जो इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट का जो, अ, सी कैटेगरी है वो है पोटेंशियोमीटर। बहुत ही इंपॉर्टेंट, आपको पता है कि मीटर ब्रिज और पोटेंशियोमीटर से हर साल क्वेश्चन पूछे गए हैं। और पोटेंशियल में, पोटेंशियोमीटर में हमने आपको बताया था कि पोटेंशियोमीटर की हेल्प से हम किसी भी बैटरी का ईएमएफ निकाल सकते हैं। पोटेंशियोमीटर की हेल्प से हम क्या है कि दो ईएमएफ को आपस में कंपेयर कर सकते हैं, कंपैरिजन बिटवीन the EMF, है ना। हम दो ईएमएफ को आपस में कंपेयर कर सकते हैं, कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है, इसमें कंपैरिजन कर सकते हैं। और साथ में, अ, पोटेंशियोमीटर की हेल्प से हम लोग इंटरनल रेजिस्टेंस को फाइंड आउट, बैटरी के इंटरनल रेजिस्टेंस को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये तीन एप्लीकेशन मैंने पॉइंट आउट किया था, इस पे न्यूमेरिकल भी कराया था, उस पे आप लोग, उम, ध्यान देना, उसके फॉर्मूले पे ध्यान देना। और अगर आपको डाउट होगा तो हम लोग और, अ, प्रॉब्लम न्यूमेरिकल हम कराएंगे, इस पे दो चार क्वेश्चन हम खुद कराएंगे, तो वहां से आपको भी और भी कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। लेकिन जो प्रॉब्लम इस पे किया है उसको जरूर रिपीट करना। ये टॉपिक्स आपको मैं इसलिए बता रहा हूं कि टॉपिक वाइज आप समझ पाओ कि कौन-कौन से टॉपिक को हमें पकड़ना है, और अगर आपको ये टॉपिक आपके पकड़ में आ गई तो पक्का है कि आप बाद में जो है कि सारी प्रॉब्लम को बड़े आसानी से तोड़ सकते हो। ठीक है बेटा जी।
तो बेटा जी ये पूरा का पूरा जो है CURRENT ELECTRICITY से एक मेमोरी मैप मैंने बनाया था कि आपको कम से कम उस टॉपिक के बारे में पता हो जिसको आपको पकड़ना है। और अगर आपको टॉपिक पकड़ में आ गई तो आप बड़ी आसानी से क्वेश्चन को तोड़ सकते हो और हर टॉपिक पे जो भी क्वेश्चन आपको कराए गए हैं उसको वन बाय वन करके आप डिस्कस कर सकते हो और देख सकते हो कि हमें कौन-कौन सी टॉपिक पकड़नी है। ठीक है बेटा जी। और मैं आपसे बता दूं कि ninety nine, ninety, ninety five percent जो है JEE और NEET के क्वेश्चंस इसी टॉपिक्स में से आने वाले हैं, ये श्योर है बेटा, ठीक है ना। इसलिए जो टॉपिक्स है मैक्सिमम टॉपिक मैंने कवर कर ली है, तो इसमें क्या है कि इन टॉपिक्स को आप लोग बड़े ध्यान से देखना। अगर कोई डाउट होगा डिस्कस करना, हम कुछ क्वेश्चन भी आपको बना के आपको सेंड करेंगे, उसको भी आप लोग देखना बेटा जी। असाइनमेंट भी आपको सॉल्व करनी है, तो हम लोग वन टू वन डिस्कशन करेंगे जिससे कि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे और आपको JEE और NEET के लिए प्रॉपर तरीके से प्रिपेयर होकर के आपको एग्जाम में बैठना है। ठीक है बेटा जी, thank you, thank you very much.